भारी बारिश के बाद अगर राजधानी Lucknow में गोमती नदी का हम आपको नज़ारा दिखाएं तो जो जलस्तर है वो बढ़ गया है, लेकिन अगर इस गोमती नदी की साफ सफाई की बात करें तो लगातार तमाम दावे किए जाते थे, कई परियोजनाओं की सौगात दी जाती थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद बार बार कह चुके हैं कि जल संरक्षण करें, जल को साफ करें, लेकिन अगर तस्वीरें हम आपको दिखाएं तो तस्वीरें इससे उलट नज़र आती हैं। हम इस वक्त रिवर फ्रंट पे मौजूद हैं और रिवर फ्रंट पे हम गोमती नदी का अगर आपको नज़ारा दिखाएं तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि जलस्तर जो है वो बढ़ा हुआ है, लेकिन जो गंदगी है वो अब उफान पर आ गई है और जलस्तर से ज़्यादा गंदगी नज़र आ रही है। तमाम तरीके के बजट पेश होते हैं, कई बार अदालत ने भी ये निर्देश दिया कि इसकी साफ सफाई हो, लेकिन जो नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं वो विफल है और कहीं ना कहीं अब जो जागरूकता है लोगों में वो भी नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि जिस तरीके से कहा जा रहा था कि नदियों में बाहर की चीज़ें ना फेंकें, गंदी चीज़ें ना फेंकें, वस्तुएं ना फेंकें, लेकिन जो लोग हैं वो अभी भी इस बात को नहीं मान रहे हैं और लगातार नदी को गंदा करते जा रहे हैं। इसका खामियाजा क्या भुगतना पड़ सकता है, इस बात पर हमारे साथ ज़्यादा बात करने के लिए आचार्य राजेंद्र तिवारी जी हैं, हम इनसे बात करेंगे। सर, लगातार जो जागरूकता की कमी है वो नज़र आ रही लोगों में, अभी भी लोग जो है वो मूर्तियों का विसर्जन नदी में कर रहे हैं, क्या इससे दुष्परिणाम निकलकर सामने आ सकते हैं?
देखिए, शास्त्र कहते हैं कि जल ही जीवन है और वेदों में, शास्त्रों में जल की बड़ी महत्वता, बड़ी महिमा बताई गई है। यहाँ तक कहा गया है जब सृष्टि विराम लेती है तो सृष्टि जब विराम लेती है, विराम के समय में ये सारा संसार जलमय हो जाता है। तो सतयुग, त्रेता, द्वापर, ये जो जो जब जब युग विभाजन हुआ है, जब जब युगों का परिवर्तन हुआ है, तब तब जब युग, जब हम विराम ले लेती है सृष्टि, तो सारा संसार जलमय हो जाता है। जो जल की बड़ी महिमा है, अगर हम जल को सुरक्षित रखेंगे, अगर जल, हम जल की संरक्षण रखेंगे, जल को बचा करके रखेंगे, तो हमारा जीवन हमेशा उज्ज्वलमय रहेगा, ओजमय रहेगा। जैसे आपने देखा कि बीच में अभी कुछ ही समय पहले कोरोना वायरस आया था, लोगों को अनेक प्रकार के ऑक्सीजन की कमी हो गई थी, ऑक्सीजन की समस्याएं उनके साथ रही। तो क्यों, उसका कारण क्या था? कारण यही था कि लोगों ने पेड़ पौधे काट दिए, पेड़ नहीं बचाए, क्योंकि अगर पेड़ होते तो हो, हो सकता था कि ऑक्सीजन की कमी नहीं रहती। उसी प्रकार से जल का भी जीवन में बड़ा महत्व है। अगर मान लीजिए इसी प्रकार से अगर हम जल को दूषित करते रहें, जल को अपवित्र करते रहें, जल की रक्षा नहीं करते रहें, तो आने वाले समय में ज़रूर हमें जल की भी कमी हो जाएगी, हम लोग जल से भी परेशान हो जाएंगे। आज के समय में आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से इन पवित्र नदियों को, ये गोमती कोई साधारण नदी नहीं, ये भी पवित्र नदी है। गंगा, सिंधु, सरस्वती च यमुना, गोदावरी, नर्मदा, कावेरी, सरयू, महेंद्र तनया, चरणामवती वेदिका, इसी में एक गोमती का भी नाम आता है। भगवान की ही नदी है, यह भी पवित्र नदी है। जिस प्रकार आज के समय में गंगा की महिमा है, यमुना की महिमा है, सरस्वती की महिमा है, कावेरी की महिमा है, वैसे इस गोमती की भी महिमा है। लेकिन कहते हैं कि जो जिसके समीप रहता है वो उसकी महिमा नहीं जानता है। आदमी जो हरिद्वार में रहता है वो गंगा की महिमा नहीं जानता, लेकिन उसकी बहुत बड़ी महिमा है। लोग दूर दूर से उसमें स्नान करने के लिए आते हैं। उसी प्रकार से इस गोमती की भी महिमा है। लोग आज के समय में इन जल को अपवित्र कर रहे हैं, दूषित कर रहे हैं। इसका आने वाले समय में बहुत बड़ा नतीजा हमें भुगतने को प्राप्त होगा। आज के समय में जो सबसे बड़ी परेशानियाँ जो हो रही हैं, ये जल के कारण ही हो रही हैं। लोग अपवित्र जल को पी रहे हैं तो उनका आचरण अपवित्र हो रहा है। इसलिए हमें जल पवित्र करना चाहिए, शुद्ध रखना चाहिए। जब हम शुद्ध जल रखेंगे तो इसे शुद्ध जल से हमें शुद्ध वायु मिलेगी, क्योंकि इस जो यह जल है, इस जल का संचार किया जाता है और इसी जल से जो जल यह ऊपर जा कर के बादल बनते हैं और यही जल वापस हमारे पृथ्वी में आता है और कहीं ना कहीं हम फिर इसी दूषित जल का हम सेवन करते हैं। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति का नियम है कि जल पवित्र रखे, शुद्ध रखे, और अगर जल शुद्ध होगा तभी हमारा आने वाला कल शुद्ध होगा।
सर, एक छोटा सवाल मेरा और है, जो लोग मूर्ति विसर्जन करते हैं या अलग-अलग चीज़ों का विसर्जन करते हैं, कहीं ना कहीं इसको धर्म से भी जोड़ते हैं, तो ऐसे लोगों को क्या सलाह देना चाहेंगे सर?
देखिए, सर्वप्रथम तो हम ये कहना चाहेंगे कि कोई भी मूर्ति होती है उसको विसर्जित नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हम उसे विसर्जित करते हैं तो उसके लिए उसका एक स्थान होना चाहिए कि जहाँ पर हम उसको रख करके विसर्जित कर सकें। वैसे तो कहा गया है कि जो घरों में जो मूर्तियाँ रखी जानी चाहिए वो धातु से संबंधित होनी चाहिए और पाँच अंगुल बड़ी ही होनी चाहिए। आज के समय में अभी गणेश महोत्सव चल रहा है, लोग बड़े-बड़े गणेश जी को घर में स्थापित कर देते हैं, फिर उसके पश्चात उनको नदियों में डाल देते हैं या उन्हें ऐसे ही गिरा देते हैं। कई जगह तो ऐसा दृश्य देखने को मिलता है अक्सर कि लोग बड़े-बड़े मूर्तियों को ऐसे ही फेंका रहे हैं। तो हमारी आस्था इन मूर्तियों से जुड़ी हुई, इन प्रतिमाओं से जुड़ी हुई है। अगर हम ऐसा ही कुछ करना चाहें तो अपने घर में ही कोई एक बड़ा सा बर्तन रख लें, जो बर, उसी बर्तन में हम उस मूर्ति को डाल दें, उसी में जल डाल दें और वह मूर्ति का जो मिट्टी से जिससे भी वह मूर्ति बनी है वह उसी में पिघल जाए और तत्पश्चात उसे हम किसी अपने पेड़ पौधों में डाल दें। इस प्रकार से नदियों में विसर्जन करने का अधिकार नहीं है। अभी कुछ समय पश्चात गणेश जी का आने वाला है, फिर महालक्ष्मी जी का पूजन होगा, लक्ष्मी गणेश जी का पूजन होगा। आदमी पूरे वर्ष गणेश जी का, लक्ष्मी जी का पूजन करता है और ठीक उसी दिन उनको निकाल करके बाहर कर देता है। मतलब पूरे वर्ष उन्होंने गणेश जी, लक्ष्मी जी का और गणेश जी का पूजन किया और ठीक जो है महालक्ष्मी के दिन उस घर की लक्ष्मी को बाहर फेंक दिया। तो क्या उस घर में लक्ष्मी का वास हो सकता है? इसलिए निवेदन तो यही रहेगा कि लोग जो प्रतिवर्ष ये गणेश जी की मूर्तियों को विसर्जित करते हैं तो ये धर्म निरुद्ध है, ऐसा नहीं करना चाहिए। अपने घर में ही एक गणपति विराजमान करिए और हर वर्ष उस गणपति का ही पूजन करिए, क्योंकि गणपति जब हम बार-बार किसी देवता का पूजन करते हैं तो वो देवता हमारे सिद्ध हो जाते हैं। इसी प्रकार से घर में रखे हुए जो हम लक्ष्मी गणेश जी रखें तो वो हो सके तो उन्हें धातु से संबंधित ही कोई, अर्थात अगर आपके पास सामर्थ्य है आप सोने के बना करके रखिए, और कम सामर्थ्य है तो चांदी के बना करके रखिए, उससे कम सामर्थ्य है तो पीतल या तांबे के बना करके अपने घर में रख लें। और अगर आप मिट्टी के गणेश जी रखने का, आपका लक्ष्मी जी का रखने का या कोई भी देवता रखने का विधान है तो उसको आप अपने घर में एक किसी बड़े पात्र में जल भर करके उसी में उन मूर्तियों को डुबा करके रख लें और जब बाद में उस मूर्तियाँ पिघल जावें तो उन्हें अपने बगीचे आदि में डाल सकते हैं। इस प्रकार से गंगा जी में जो घर का जो कूड़ा कचरा हम लोग डाल दे रहे हैं आज के समय में, गोमती में ही आप देख रहे हैं कितना प्रकार का कूड़ा कचरा हम लोग डाल दे रहे हैं। तो ये कोई कूड़ा कचरा डालने के लिए नहीं है, इसके लिए हम अपने घर में कोई एक टैंक बनाएं जिसमें उस सारे कूड़े कचरे को डाल दें और उसी की हम खाद बना करके अपने खेतों में उसको डाल सकते हैं। नदियों को पवित्र रखें, क्योंकि आज के समय में हम लोग जागृति करने के लिए चल रहे हैं, हम लोग एक दूसरे को जागृत कर रहे हैं। हम अपने पड़ोसी से कहते हैं कि चलो भैया तुम जागृत हो जाओ, तो हम किसी अड़ोसी पड़ोसी को जागृत करने से अच्छा है हम पहले खुद जागृत हो जाएं। आज हम समाज को परिवर्तित करने के लिए चल रहे हैं, तो मेरा निवेदन यही रहेगा कि समाज परिवर्तन करने की आवश्यकता नहीं, अपने आप को परिवर्तन करिए, क्योंकि आपसे ही समाज बनता है। जब आप हैं, आपसे आपका परिवार बनता है, आपके परिवार से एक गांव बनता है, एक गांव से एक जिला बनता है, एक शहर बनता है, इस प्रकार से पूरा देश बनता है। इसलिए पहले अपने आप को परिवर्तन करने की आवश्यकता है। अगर हम बदल जाएंगे, हमको देख करके दूसरा बदल जाएगा। प्रत्येक व्यक्ति संकल्प ले ले कि कल से हम गोमती में, गंगा में कूड़ा नहीं डालेंगे, तो कहाँ से कूड़ा गोमती में पड़ेगा। इसलिए अपने घर के कूड़े को अगर हो सके तो या तो किसी डस्टबिन में रख लें, वर्तमान समय में डस्टबिन रख लें घर में, या कोई एक ऐसा गड्ढा बना लें, उसी गड्ढे में हम उस कूड़े को डालें और उसी का हम खाद बना लें और खाद बना करके उसको हम अपने खेतों में डालें। इस प्रकार गंगा जी में विसर्जित करने का अधिकार नहीं है।
तो बहुत अच्छी बात है राजेंद्र जी ने बताई है। साफ तौर पर इनका कहना है कि सबसे पहले खुद में परिवर्तन लाने की ज़रूरत है। खुद में परिवर्तन आएगा तो परिवार में परिवर्तन आएगा और साथ ही साथ फिर पूरे समाज में परिवर्तन आएगा। राजेंद्र बाबूलाल के साथ अभिषेक पांडे, डेली इनसाइडर, Lucknow.